नमसकार दोस्टों, मेरा नाम है डौक्टर नीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि बायो प्रोन टैबलेट का उपयोग किन कंडिशंस में किया जाता है? Bioprone Tablet को कैसे लेना चाहिए और Bioprone Tablet की वज़ज से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Bioprone Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में Bioprone Tablet को लेना recommended नहीं होता है और यह भी जानेंगे की क्या वजन को बढ़ाने के लिए BioPron Tablet को लेना सही है या नहीं BioPron Tablet Anti-Histamin Drug Class की दवा है जिसका उपयोग भूग को बढ़ाने के लिए और allergy व नजला के लक्षनों से राहत पाने के लिए किया जाता है एलर्जी या नजला के लक्षन जैसे की नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आधी लक्षणों से राहत पाने के लिए बायो प्रोन टैबलेट का उप्योग किया जाता है, जिन व् भूप को बढ़ाने के लिए डॉक्तर बायो प्रोन टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं, बायो प्रोन टैबलेट भूप को बढ़ा कर वजन को भी बढ़ाने में सहायक होती है, बायो प्रोन टैबलेट एक ब्रैंड नेम है, बायो प्रोन टैबलेट के अंदर सॉल्ट कम सकती है बायो प्रोन टैबलेट की वज़ा से वजन बढ़ सकता है क्योंकि बायो प्रोन टैबलेट भूप को बढ़ाती है जिसकी वज़ा से वजन बढ़ सकता है लेकिन कुछ व्यक्तियों में बायो प्रोन टैबलेट की वज़ा से भूप कम भी हो सकती है इसके अलावा बाय आने का मन होना आधी साइड एफेक्ट्स बायो प्रोन टैबलेट की वज़से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की बायो प्रोन टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। बायो प्रोन टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। भूप को बढ़ाने के लिए 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर बायो प्रोन 4 mg टैबलेट को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन बायो प्रोन टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको बायो प्रोन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि बायो प्रोन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में बायो प्रोन टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। बायो प्रोन टैबलेट के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और बायो प्रोन टैबलेट को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है क्य ऐसे व्यक्तियों को Dr. Bioprone Tablet को केवल शाम के समय लेने की सला दे सकता हैinea। क्योंकि कुछ व्यक्तियों को Bioprone Tablet को लेने के बाद मींद अधिक आ सकती है। जिसकी वज़से उनका Office का काम प्रभावित हो सकता है। अब हम जानेंगे कि क्या वजन बढ़ाने के लिए Bio-prone Tablet को लेना सुरक्षत है या नहीं? देखिए भूप को बढ़ाने के लिए Bio-prone Tablet को लिया जा सकता है. लेकिन कुछ व्यक्ति वजन को बढ़ाने के लिए बायोप्रोन टैबलेट के साथ साथ स्टेरोइड्स दवाईयां जैसे देखसोना आधी दवाओं का सेवन करते हैं। स्टेरोइड्स दवाओं की वज़े से सीरियस साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। इसलिए किसी भी दवा को लेने से पहले आपको डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्तर की सला के बिना किसी भी दवा का सेवन नहीं करना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं बायो प्रोन टैबलेट को ले सकती है या नहीं? प्रेग्नेंट महिलाओं को डॉक्टर ज्यादा जरुरत पढ़ने पर ही बायो प्रोन टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं और जो महिलाएं स्तनपान करा रही है उनके लिए बायो प्रोन टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेट नहीं है इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं औ और स्तन्पान करा रही महिलाओं को डॉक्तर की सलाह के बिना बायो प्रोन टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बायो प्रोन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।